हैलो फ्रेंड्स क्या आप जानते हो हमारी आखे रंगों को कैसे पहचानती है जैसे की लाल टमाटर, हरी मिर्ची, पिंग स्ट्रोबेरी आइस क्रीम वगएरा वगएरा नहीं ना तो चल ये आज साथ हमारी आसपास के द्रश्यों का प्रती भी आख के लेंस के माध्यम से लेंस के पिछे रेटिना परपड़ता है और मस्तिस्क रेटिना को संदेश देता है और क्या आप जानते हैं के रेटिना में ऐसा क्या है चो द्रश्यरंगों को अलग करता है और हमें एक रंग पहचान द आंक की रेटिना में अलग-अलग रंग के पदार्थ होते हैं जिनको कॉलसेन कहा जाता है। हरे और भुरे रंगों के साथ-साथ विप्रित रंगों का भी पता लगाती है। रंगों का विशलेशन मस्तिस्क के पिछे विज्यल कोर्टेक्स में होता है। हमारी आखे रंग का पता लगाती है और मस्तिस्क को रंग से ओगत करती है। मस्तिस्क उस रंग को पहचानता है और उस पर प्रतिक्रिया करता है। उसमें कुछ रंग हमें पसंद आते हैं और कुछ रंग हमें नहीं पसंद आते हैं क्योंकि रंग हमारे मुड को भी प्रभावित करते हैं। वेल एक एक्जाम्पल से समझते हैं सुरज की रोशनी सेब पेपड़ती हैं एक लाल सेब की सतर लाल रंग के अलावा सभी रंगी इन कीरणों को अउशेशित करती हैं और इस रंग को मानव आँख को दिखाती हैं आँख प्रतिबिम्बित लाल प्रकाश प्राप्त करती हैं और मस्तिस को एक संदेश देती हैं इस तरह से सेब का रंग लाल दिखता है आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो फ्रेंड्स ऐसे कई फेक्ट्स जो आप रोजिन्दी जिन्दगी में महसूस करते होंगे और आपके मन में भी क्वेशन्स अराइस होते होंग ठलाइस अराइस रजैर कोइब से तरह से अराइस होगी से प झाल झाल